ऐसे बनती है पार्टनर की नजर में वैल्यू। कुछ चीजें मैं आपको बताने वाला हूं साइंस एंड लॉजिक के हिसाब से, जिसमें ये 100% कंफर्म हो जाओगे कि आपके जो पार्टनर है उनके नजर में आपकी वैल्यू बढ़ जाएगी, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी। और कुछ प्रयोगों का बारे में भी मैं आपको बताऊंगा जो आप करोगे अपने लाइफ में और जिसको करने के बाद आपके पार्टनर आपके लिए बिल्कुल एक मतलब इंपॉर्टेंट समझेंगे आपका, वो जानेंगे कि नहीं यार ये जो इंसान है मेरे लाइफ में ये एक्चुअली में इंपॉर्टेंट है, मतलब वो कदर आपका करने लग जाएंगे। और इसी के लिए तो आप मर रहे हो ना, आप तो चाहते हो ना कि आपको सामने वाला वैल्यू करे, प्यार करे। तो चलो इस बारे में बात करते हैं। तीन चीज के बारे में मैं बात करूंगा ह्यूमन साइकोलॉजी से जुड़ा हो, क्योंकि आपको पता है कि इस चैनल पे वीडियो सिर्फ साइंस एंड लॉजिक के हिसाब से मिलती हैं। आप जब इन तीन बातों को समझ जाओगे तो आप अपने आप में कहोगे यार मेरे साथ तो यही हो रहा है। उसके बाद जो मैं बताऊंगा वो इसका उपाय होगा। तो वैल्यू सबसे पहले तो आप ये समझो कि हमको वैल्यू बनाना है। What is value? Value होता क्या है? वैल्यू एक ऐसे इमोशन का नाम है, ये एक इमोशन है। जैसे कहते हैं ना कि सामने वाले के अंदर बहुत ज्यादा ईगो आ गया है। ईगो क्यों आ गया है? क्योंकि वो अपने इमोशन को तुम्हारे इमोशन के कंपेयर में ऊपर रख रहा है। पहली चीज ये है कि आपको अपने अंदर ईगो लाना होगा, सेल्फ रिस्पेक्ट लाना होगा। जी हां, बहुत जगह पे आपने सुना होगा ईगो छोड़ दो, सेल्फ रिस्पेक्ट छोड़ दो। अच्छी बात है, नहीं रखना चाहिए, लेकिन जब बात रिलेशनशिप की हो तो थोड़ा आपको रखना पड़ता है। अब आप सोचो कि आपके पास मान लो कि बहुत ज्यादा पैसा है और आप सारे पैसे हर दिन दान कर देते हो, हर महीने जितना कमाते हो उतना दान कर देते हो। अगर कोई आपके पास आएगा आपके काम के लिए, मान लो आपको अपने लिए कुछ सामान खरीदना है, एक लैपटॉप खरीदना है, लेकिन आप तो दान करते गए, तो आप तो अच्छा काम कर रहे हो, फाइन, लेकिन आपको आज बहुत जरूरत है, बहुत नीड है एक लैपटॉप की, और आपको अपने ऑफिस के काम के लिए वो लैपटॉप चाहिए, लेकिन आपको दूसरे से मांगना पड़ जाएगा। काम आप अच्छा कर रहे थे दान करके, लेकिन तो अगर आप थोड़ा दान करो लेकिन थोड़ा बचा के अगर अपने लिए भी रखते तो आज मांगने की जरूरत नहीं पड़ती ना। ठीक उसी तरह रिलेशनशिप में आप अगर अपने सेल्फ रिस्पेक्ट और सेल्फ ईगो को अगर सबसे पहला नंबर पे रखते हो तो सामने वाले की हिम्मत नहीं है कि वो आपको नजरअंदाज कर सके, आपको भुला सके, आपको लात मार सके। तो आप अपने रिलेशनशिप में हमेशा ये करते हो कि सामने वाले को इतना प्रायोरिटी दे देते हो, इतना ज्यादा महत्वपूर्ण बना देते हो कि वो आपकी ओ लैला तेरी ले लेगी करके खत्म कर देता है। तो इस चीज को मेंटेन करना is very important. The second one is कि आप सामने वाले के नजर में वैल्यू बनाना चाहते हो, फाइन, उसके दिमाग में एक रहना चाहिए कि नहीं यार ये बंदी है मेरी, ये बहुत अच्छी है, इसके पीछे बिल्कुल हम इसको बहुत प्यार करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे। ये कब होगा? जब आप उसके एक्सपेक्टेशन के अनुसार थोड़ा कम रहोगे। मतलब कि हमें जिस चीज की तड़प रहती है ना, उस चीज के लिए हम और ज्यादा डेडिकेशन दिखाते हैं। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल, मार्केट में अगर कोई एक नया रेस्टोरेंट खुला है, उसका बहुत हम वायरल वीडियो देख रहे हैं, ये है वो है ऐसे है वैसे है, और वो आपके सिटी में है। तो जितना ज्यादा आप वीडियोस देखोगे ना, उतना जल्दी प्लान करोगे आप उसकी जाके आप भी वहां पर खाओ, रेस्टोरेंट में लंच करो। ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये फीड हो गया कि कुछ तो है, कुछ तो है। जो चीज बार बार हमें दिखती है उसके पास जाने का मन करता है। तो लेकिन जब तक आप वहां पे खा नहीं लोगे, जब तक आपका एक जजमेंट आ नहीं जाएगा, तब तक आप उस पर अपना मतलब मन हल्का नहीं करोगे। जैसे कि आपका जो भी पार्टनर है वो जब जब उसको आप एक 100% दो, लेकिन कुछ चीजें उसमें छुपा कर रखो। 100% मतलब कहने का मतलब कि आप अगर वो चाहता है कि आप 8 घंटे बात करो, आप करो, लेकिन 8 घंटे में से 3 घंटे कंफ्यूजिंग तरीके से बात करो, हाँ भी ना भी, ऐसे बात करो, उसको लगना चाहिए यार ये तो भाव खा रही है, और फिर तुरंत अगले घंटे में लगना चाहिए नहीं यार बहुत प्यारी है। समझ रहे हो? मतलब हमेशा सामने वाले पार्टनर के दिमाग को थोड़ा कंफ्यूज रखना है। कंफ्यूज रहेगा तभी वो आपको जानने की कोशिश करेगा। जो चीज आपको समझ में नहीं आती है आप उसी के पीछे लगते हो ना। जैसे सामने से कोई बोल दिया तुझसे ये नहीं हो पाएगा, तो आपको और लगता है अरे मुझे कह दिया ऐसे नहीं हो पाएगा, तेरी अभी रुक, तो आप और उसके पीछे लग जाते हो। तो दूसरी ये चीज है कि आपको 100% देना है, लेकिन उस 100% में से जो 40% है उसमें कंफ्यूजिंग एक पर्सनैलिटी लेके आपको सामने वाले को एक्सप्रेस करना है। और इसमें तो आप माहिर हो ही, मुझे पता है तुम्हारे खुले बाल कितने प्यारे लग रहे हैं चंपावती, बहुत प्यारे लग रहे हैं। बहुत गर्मी है यार, इतने गर्मी में वीडियो बना रहा हूं, लाइक तो करो। The third and the last point, इसके बाद मैं इसका उपाय बताने वाला हूं। The third and the last point is कि आपका मिलना जुलना कितना है। सी, पहली बार आपने मिला, दूसरी बार आपने मिला, तीसरी बार आपने मिला, फाइन, लेकिन बहुत ज्यादा तुरंत तुरंत मिलना जो है इस चीज को खराब कर सकता है। सामने वाला अगर 10 बार मिलने को बोले तब आप एक बार मिलो, सामने वाला अगर 25 बार मिलने को बोले तब आप 5 बार मिलो। ऐसा नहीं है कि उसने बोला चलना मिलते हैं, गुलाब जामुन खाएंगे, गरम गरम बहुत अच्छा लगता है, और आप तुरंत पहुंच गए अपना एक गुलाब जामुन का प्लेट लेके, लो छोना खा लो, मेरे बाबू ने गुलाब जामुन खाया। Don't be like this, you don't have to do like this. आपको सामने वाला और अप्रोच करे तो उस पे हमेशा 50% उतरना है। This is human psychology, क्योंकि आप जब जब 100% एकदम हाँ में हाँ भरोगे ना, वो आपको उठा के फेंक देगा, लात मार देगा जिस सिचुएशन से आप अभी गुजर रहे हो। तो this is very much important. इसका जो उपाय है, इसमें हम अगर अपने वाइब्रेशन को रेज कर लें, अपने वाइब्रेशन को हाई रखें, हम एक पॉजिटिव एटीट्यूड हमेशा रखें, तो ये बहुत अमेजिंग होगा। और ये जो 3 चीजें मैंने बताई, ये अपने आप आपके लाइफ में हो जाएगा, आपको इसके लिए एफर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या मैं करूं इसके लिए? ग्रीन तारा मंत्र के बारे में आपने सुना है, ओम तारे तू तारे तू रे सोहा। इस मंत्र को आपको दिन भर में कम से कम 3 घंटे का जाप करना है। अब ये 3 घंटा कैसे? अभी 5 मिनट कर लिया, 10 मिनट कर लिया मन में, अभी आप खाना बना रहे हो तो फिर मन में कर लिया, फिर आप कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हो तो मन में कर लिया, आप फोन स्क्रॉल कर रहे हो तो मन में ये चल रहा है। 3 घंटा दिन का आप ग्रीन तारा मंत्र करो और सुबह सुबह बस एक दुर्गा चालीसा का पाठ करो। दुर्गा चालीसा का पाठ आपने क्यों बोला सर, इसके पीछे साइंस क्या है, लॉजिक क्या है? बिल्कुल मैं साइंस के हिसाब से वीडियो बनाता हूं और मेरा रिजल्ट है, आज तक मैंने जितने भी सेशंस लिए हैं, कोर्सेज लिए हैं, 100% रिजल्ट है, क्योंकि मैं साइंस के हिसाब से चलता हूं। इवन आपके जो नमूने बैठे हुए ना यूट्यूब पे, वहां से लोग पैसे फेंक फेंक के आते हैं मेरे पास, तब मैं 100% उनका काम करता हूं साइंस के हिसाब से। दुर्गा चालीसा की जो लाइंस है ना, वो लाइंस आपके एनर्जी को हील करती है। मतलब आप मुंह से जब वो शब्द बोलोगे, वो जो शब्द आप बोलोगे ना, तो आप फील करोगे कि गर्माहट आ रही है अंदर में, एक गर्मी जैसी लग रही है आपको अंदर में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो निगेटिव एनर्जी है आपके बॉडी में, जो निगेटिव थॉट्स की वजह से जो निगेटिव एनर्जी क्रिएट हुई है, उसको ये क्लीन करेगा, पीट पीट के बाहर निकालेगा। ये इसके पीछे साइंस है, क्योंकि जब आप इसको बोलोगे, मुंह से बोलना है, दुर्गा चालीसा मुंह से बोलना है, मन में नहीं करना है। हर सुबह करो, कम से कम 45 डेज मिनिमम डे है कि आपको करना है। आपका ये जो है उसके मन में आपकी वैल्यू हो जाएगी 100%। गाइज नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि लाइफ अमेजिंग वीडियोस और साइंस के हिसाब से वीडियोस आपको यहीं पे मिलती है। आप मेरे instant manifestation कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप की नंबर आपको दिख रही होगी, इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, वहां भी मेरे से कनेक्ट हो सकते हैं। सागर the motivator के नाम से आईडी है, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। हर जगह मैं हूं आपके दुख को हरने के लिए, आपके चेहरे पे स्माइल लाने के लिए। तुम हंसते हुए बहुत खूबसूरत लगती हो पगली, बहुत। तो guys take care, God bless, Hare Krishna, Radhe Radhe.